नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? कल आप सभी ने आईपीएल का मैच देखा होगा और उससे पहले आप सभी ने मेरा वीडियो ज़रूर देखा होगा और आपको लगा होगा कि हाँ, एस्ट्रोलॉजी कैसे काम करती है और कैसे मैच बिल्कुल एग्जैक्ट जाता है जैसा हम वीडियो में बताते हैं। देखिए, क्रिकेट मैच का प्रेडिक्शन हमेशा मुश्किल होता है। ये मैं हमेशा बताता हूं कि क्रिकेट मैच का प्रेडिक्शन जो होता है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, इतना आसान नहीं होता किसी भी मैच का प्रेडिक्शन करना। फिर भी मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि प्रेडिक्शन दे पाऊं और कोशिश करता हूं कि मैच जैसा जाने वाला है वैसा का वैसा यहां पर वीडियो में बता पाऊं। और इस आईपीएल में काफ़ी वीडियोस में मैंने प्रूव किया है ऐसा कि बिल्कुल क्रिकेट की एस्ट्रोलॉजी पॉसिबल है, इम्पॉसिबल कुछ भी नहीं है। थोड़ा मुश्किल ज़रूर होती है और थोड़ा ऊपर नीचे ज़रूर होता है, पर क्रिकेट की एस्ट्रोलॉजी भी यहाँ पर पॉसिबल है और वही यहाँ पर मैं करके आप सभी को दिखाता हूँ। इवन आईपीएल के तो मैं वीडियोस बनाता हूं, पर बाकी सारे हर तरह के मैचेस का मैं कैलकुलेशन करता हूं और उनकी वीडियोस बनाने का टाइम हालांकि नहीं मिलता, इसलिए वीडियो नहीं बना पाता। पर यहां पर क्रिकेट की जो एस्ट्रोलॉजी होती है उसके मैं हमेशा और हर तरह के कैलकुलेशंस करता हूं मैच के, चाहे वो मैन हो चाहे फिर वुमेन के मैचेस हों। ओके, अब यहां पर आज आईपीएल में मैच होने वाला है, मैच नंबर 38 आईपीएल का है मैच नंबर 38 और यहां पर 38 वाला जो मैच है ये होने वाला है पंजाब और दिल्ली के बीच में। एक बहुत बड़ा मुकाबला यहां पर होने वाला है पंजाब और दिल्ली के बीच में। जी हां, और ये जो मुकाबला रहेगा ये दुबई में होने वाला है और दुबई में कहीं ना कहीं मैचेस हमेशा डिफिकल्ट होते हैं, हमेशा बहुत अलग तरह के मैचेस होते हुए हमें दिख रहे हैं और काफ़ी अलग तरह की चीज़ें इस मैच में भी हमें होते हुए दिख सकती हैं। तो यहाँ पर मुंबई, दिल्ली और पंजाब के जो मैच होने वाला है उसमें कौन जीतेगा, क्या ट्रेंड रहेगा, किस तरह से मैच जाएगा, ये मैं आपको बताता हूं। देखिए, यहाँ पर जो मैच होने वाला है इसमें सबसे पहले तो कि टॉस की बात करते हैं, टॉस कौन जीतेगा और कौन क्या कर सकता है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो कैलकुलेशंस है और जिस तरह की कैलकुलेशंस मैं देख रहा हूँ उसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो यहाँ पर जो मैच जीतने वाली टीम है, टॉस जीतने वाली टीम है, टॉस जो जीतने वाली टीम है वो है यहाँ पर दिल्ली कैपिटल्स। जी हाँ, दिल्ली कैपिटल्स जो है वो यहाँ पर टॉस जीतने वाली है, टॉस जीत सकती है। श्रेयस अय्यर यहाँ पर टॉस जीत सकते हैं, ऐसे चांसेस पूरे पूरे दिखाई देते हैं।
एक चीज़ और बता देता हूं आप सभी को, ये सीक्रेट बात है, ये शायद किसी को अभी तक मैंने नहीं बताई है, जो कि मैं आज यहाँ पर वीडियो में बता रहा हूं कि दिल्ली यहाँ पर इस बार का आईपीएल जीतने वाली है, इसके 80% चांसेस यहाँ पर हैं। जी हाँ, दिल्ली सभी को अगर लग रहा है कि मुंबई इस बार जीतेगी या मुंबई अभी थ्रू आउट the way सारे मैचेस जीती हुई है, उन सभी को बता देता हूं कि आईपीएल फाइनल जो होगा उसके दिल्ली के जीतने के चांसेस मुंबई से भी ज़्यादा हैं। जी हाँ, और आज जो मैच हो रहा है दिल्ली और पंजाब, इन्हीं दो टीमों में से एक टीम आईपीएल का खिताब लेके जाएगी, ये भी मैं आपको बता देता हूं। It means कि यहां पर बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग में ये वाला मैच जो है वो होने वाला है, क्योंकि यहां से ये जो आज का मैच रहेगा ये पंजाब का रास्ता आईपीएल में और आगे जाने के लिए साफ करेगा। और अगर यहां से पंजाब हार जाता है तो कंफर्म है कि दिल्ली आईपीएल जीत जाएगा। जी, तो इसीलिए दोनों टीमों के बीच में बहुत बड़ा मुकाबला है और बहुत टक्कर का मुकाबला आज यहां पर होता हुआ हम सभी को दिखाई देगा। अब सवाल यहां पर यह है कि टॉस तो जीत लिया है दिल्ली ने और कर ली है पहले बैटिंग, तो यहां पर दिल्ली जो है वो पहले बैटिंग करने के लिए उतरेगी। अब अगर दिल्ली पहले बैटिंग करती है तो स्कोर कितना हो सकता है, क्या स्कोर की प्रोबेबिलिटीज रहती हैं, इसके बारे में बात करते हैं। देखिए आज के मैच में जो स्कोर हमें होते हुए दिखाई देगा वो आपको देखिएगा कि 157 अप्रॉक्स यहाँ पर दिखाई देगा, मतलब कि 157 से 177 के बीच का स्कोर मैं यहाँ पर बोलूंगा, इस तरह का स्कोर हमें यहाँ पर दिखाई दे सकता है। और एक छोटी सी कैलकुलेशन जो है वो मेरे पास यहाँ पर 143 रन की भी आ रही है, तो बहुत छोटा सा चांसेस है यहाँ पर कि 143 के आसपास का स्कोर भी यहाँ पर होता हुआ दिखाई देता है। बट जो बड़ी प्रोबेबिलिटी है वो 157 से 177 के बीच के स्कोर की यहाँ पर दिखाई देती है कि इस बीच की रेंज में कहीं ना कहीं स्कोर यहाँ पर होते हुए दिख सकता है, ऐसे चांसेस यहाँ पर दिखाई देते हैं। ओके, अब हम बात करते हैं यहाँ पर आने वाले जो ट्रेंड है मैच में वो कैसे चलेगा। देखिए यहाँ पर दिल्ली पहले बैटिंग कर रही है और बहुत अच्छी बैटिंग यहाँ पर दिल्ली की तरफ से दिखाई देगी और दिल्ली की तरफ से काफ़ी अच्छे एक अच्छा लाइनअप, बैटिंग लाइनअप यहाँ पर हमें दिखाई देगा। टीम उनकी बहुत पावरफुल है और आज के दिन पृथ्वी शॉ कहीं ना कहीं थोड़ा सा कमाल करते हुए दिखेंगे, बट बहुत जल्दी आउट हो जाएंगे, ज़्यादा लंबा शायद ना चल पाए। शिखर धवन आज के मैच में बहुत ज़्यादा कमाल ना दिखा पाए, ऐसे भी चांसेस यहाँ पर दिखाई देते हैं। बट शिखर धवन, अजिंक्य रहाणे, यहाँ पर हेटमायर अगर आते हैं तो हेटमायर अपने आप में बहुत आ, कमाल के प्लेयर हैं और श्रेयस अय्यर, मार्कस स्टोइनिस, मतलब एक लंबा बैटिंग लाइनअप यहाँ पर हमें दिखाई देता है। तो इसीलिए यहाँ पर देखा जाए तो दिल्ली के पास बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज हैं आज के मैच में कुछ कमाल करने की। अब यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं ड्रीम इलेवन टीम की कि ड्रीम इलेवन टीम आज में क्या हो सकती है और ड्रीम इलेवन टीम में आपको कौन कौन से प्लेयर्स यहाँ पर रखने चाहिए।
देखिए ड्रीम इलेवन टीम में अगर हम बात करें तो मैं सबसे पहले तो आपको बोलूंगा कि आप क्रिस गेल को ज़रूर लीजिएगा। जी हाँ, क्रिस गेल को यहाँ पर लेने का फ़ायदा बहुत ज़्यादा है, हालांकि वो उनका कोई भरोसा नहीं है और क्रिस गेल एक ऐसे प्लेयर है जो दो रन भागने में भी आलस कर देते हैं, पर यहाँ पर क्रिस गेल अगर लेते हैं आप तो वो डेफिनेटली एक एडवांटेज आप सभी के लिए रहेगा। निकोलस पूरन को आप सभी को लेना चाहिए। निकोलस पूरन और क्रिस गेल दोनों ही प्लेयर्स आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे रहेंगे। इसके अलावा अगर हम बात करें तो रबाडा को आप ज़रूर लीजिएगा, रबाडा यहाँ पर लेने चाहिए आप सभी को, रबाडा से फ़ायदा मिलेगा। और इसके अलावा रबाडा के अलावा अगर हम देखें तो मैं आप बोलूँगा कि अक्षर पटेल आप सभी को लेना चाहिए। Axar Patel, Rabada, Hetmyer, Gayle, Nicholas Pooran, ये प्लेयर्स हैं जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद रहेंगे। और रवि बिश्नोई को भी आप ले सकते हैं। जी हाँ, रवि बिश्नोई एक बॉलर हैं, उन्हें भी आप ले सकते हैं, उनके लिए उनकी तरफ से भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स आप सभी को देखने को मिल सकते हैं। तो इन प्लेयर्स को ज़रूर लीजिएगा। और मोहम्मद शमी को तो डेफिनेटली लेना ही लेना है, उन्हें छोड़ा जा ही नहीं सकता, तो इसीलिए वो भी आपकी प्ले इलेवन टॉप इलेवन में ज़रूर रहेंगे। तो मोहम्मद शमी को भी आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो इन प्लेयर्स को आप लेंगे तो डेफिनेटली आपकी एक अच्छी मजबूत टीम बनेगी। और यहाँ पर आप डेफिनेटली अगर ड्रीम इलेवन खेलते हैं या फिर कोई भी एक फैंटेसी ऐप का गेम खेलते हैं तो उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं, काफ़ी अच्छा अच्छे ज़्यादा पॉइंट्स यहाँ पर आप कमा सकते हैं। ओके, अब बात करते हैं कि आज के मैच को कौन जीतेगा। देखिए टोटल स्कोर मैंने आप सभी को बता दिया है। मैच का ट्रेंड जो है वो कुछ इस तरह से रहेगा कि यहाँ पर दिल्ली बहुत अच्छी बैटिंग करेगा। हालांकि एक प्रोबेबिलिटी मेरे पास लो स्कोरिंग की भी आ रही है जो कि टॉस के बाद कंफर्म होती है ज़्यादा, पर दिल्ली यहाँ पर मुझे कहीं ना कहीं एक अच्छा फाइट देते हुए दिख रहा है। दिल्ली जो यहाँ पर फाइट दे रहा है उसके कंपैरिजन में देखा जाए तो पंजाब भी कम नहीं है। It means कि पंजाब भी पूरी तरह से यहाँ पर फाइट देगा और जब पंजाब यहाँ पर अगर पूरी तरह से फाइट देता है तो डेफिनेटली यहाँ पर चांसेस बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बन जाते हैं पंजाब के जीत सॉरी पंजाब के जीतने के बहुत ज़्यादा अच्छे चांसेस यहाँ पर बन जाते हैं। जी हाँ, तो इस मैच की विनिंग प्रोबेबिलिटी जो आती है वो पंजाब की तरफ थोड़ी सी ज़्यादा आती है इन कंपेयर टू दिल्ली। इसके चांसेस यहाँ पर थोड़े से ज़्यादा बनते हैं। अब कौन-कौन से प्लेयर्स खेलते हैं और कौन-कौन से प्लेयर्स चेंज होते हैं ये देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि पंजाब और दिल्ली दोनों ही जने इस मैच को जीतने के लिए पूरी जीतोड़ मेहनत करेंगे। हालांकि ये मैच अभी बोलते हुए ऐसा लग रहा है कि अप्स एंड डाउन्स वाला हो सकता है, बट इस मैच में बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशंस हमें शायद ना देखने को मिले और ये बहुत मैच एक तरफ मतलब एक अच्छा फ्लक्चुएशन देते देते एक तरफा मैच हो जाए, ऐसे चांसेस यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो इसीलिए आज के मैच में भी काफ़ी ज़्यादा चेंजेस और काफ़ी ज़्यादा मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है, जिसमें अनप्रेडिक्टेबल रहेगा कि दिल्ली जीतेगी या पंजाब जीतेगी, और कहीं ना कहीं बहुत जल्दी आप लोगों को क्लियर हो जाएगा कि यार पंजाब तो जीत रही है, ऐसे चांसेस आप सभी के सामने हो सकते हैं।
उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगेगा। वीडियो को प्लीज़ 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 लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक सब्सक्राइब करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को देख पाएँ। इसके अलावा कुछ भी और पूछना चाहते हैं, कुछ और जानना चाहते हैं, अपनी कुंडली का एनालिसिस करवाना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आपकी हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। धन्यवाद।